किन्नर से सिक्का मांगते वक्त ना करें गलती, नहीं तो पूरा घर हो जाएगा बर्बाद। नमस्कार दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, मंगलमय होंगे। दोस्तों, आप लोग बहुत सारे वीडियो में देखे होंगे कि लोग बताते हैं किन्नर से सिक्का मांगने से बहुत धन मिलता है, दौलत मिलता है, यह होता है, वह होता है। लेकिन आज की वीडियो में हम ऐसा सच्चाई बताने जा रहे हैं जिसे जानकर आप चौंक जाएंगे। आपको ऐसे जानकारी कोई ने नहीं बताया होगा। इस जानकारी को एक किन्नर ने अपने मुंह से बताया है कि किन्नर से सीखा कैसे मांगने से धन की प्राप्ति होती है और कैसे मांगने से सिक्का बिल्कुल भी काम नहीं करता है। वो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि अगर यह जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। दोस्तों चलिए बताते हैं सच्ची जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो में अंत तक बने रहेगा क्योंकि आपको पता ही है भगवान श्री कृष्ण ने गीता में रहते हैं कि आधी अधूरी जानकारी विश्व के समान यानी जहर के समान होती है। तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। हर किसी की जिंदगी में धन दौलत से जुड़ी परेशानी बनी है। आजकल के ज़माने में लोग कमा रहे हैं दस रुपये और खर्च हो रहा है एक सौ रुपये। तो दोस्तों आजकल के ज़माने में हर चीज़ मैनेज करना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे मान लीजिए उसे मैं बच्चों का पढ़ाई, घर का खर्चा, दवा, हर चीज़ देखना ही पड़ता है। महंगाई बहुत ज़्यादा है, कमाई लोगों का काम हो गया है। तो दोस्तों आज हम एक ऐसा उपाय, रामबाण उपाय बताने वाले हैं जिसको अगर आप कर लेते हैं तो आपके घर में नोटों की बारिश होने लगेगी। लेकिन करना कैसे है यह जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहेगा। देखिए, बहुत सारे लोग किन्नर से पैसा मांगते हैं, एक का सिक्का मांगते हैं, लेकिन वह कैसे मांगना है सबसे पहले बता दूं कि कैसे मांगेंगे तो वह बिल्कुल कम नहीं करेगा। तो आपको अपने मुख से बोलकर नहीं मांगना है कि मुझे एक रुपया का सिक्का दीजिए, ऐसे आपको बिल्कुल नहीं मांगना है। आपको कैसे मांगना है वह हम बता रहे हैं। सबसे पहले अगर आपको कहीं किन्नर दिख जाए तो आपको अपने दोनों हाथों को जोड़कर प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि वह भगवान के रूप होते हैं। और आपको कोई फल या बिस्कुट और एक पानी का बोतल या कुछ पैसे जो भी आप उन्हें दे रहे हैं तो अपने मुख से मत बोलिए कि मुझे एक का सिक्का चाहिए। आप इशारे से बोली अपनी एक उंगली।
दिखाकर कि मुझे एक का सिक्का चाहिए कि सारे से बोलना है तो वह समझ जाते हैं और वह खुद अपने आप से निकाल कर दे देते हैं। तो अगर आप मांगते हैं वह फलता नहीं है, लेकिन आप इशारे से कहेंगे बिना अपने मुख से बोले हुए तो देंगे, वह पैसा तो चलेगा और आपके घर की सारी परेशानी खत्म हो जाएगी, आपके घर धनधान्य से भर जाएगा। कि तारों का जो आशीर्वाद होता है वह बहुत फलता फूलता है, यह तो सभी लोग जानते हैं कि अगर उसे श्राप दे देते हैं वह भी मनुष्य को पड़ जाता है और आशीर्वाद दे देते हैं वह भी पड़ जाता है। तो आप लोग सावधानी रखें कि उनसे शराब लेने की कोशिश ना करें, उनको ऐसा मजबूर ना बनाएं कि वह श्राप देने पर मजबूर हो जाए। उनको खुश करें कि वह आप लोगों को आशीर्वाद दे सके कि क्योंकि किन्नर का आशीर्वाद होता है बहुत फलता फूलता है। दोस्तों, यह थी आज की जानकारी, आशा करते हैं पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी रोचक वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, हर हर महादेव।